ये रेसिपी बैंगन की एकदम नई रेसिपी है। अगर आपके घर में छोटे या बड़े बैंगन खाने से नाक मुँह सिकोड़ते हैं तो एक बार आप इस तरीके से बैंगन बना के उन्हें खिलाइएगा, उन्हें बहुत ही अच्छा लगेगा। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल desi various food में। तो चलिए बनाते हैं बैंगन की एकदम नई सी सब्जी। यहाँ पर मेरे पास पतला वाला बैंगन का छोटा साइज़ मैंने लिया है, जिसे मैंने एक पाव के करीब लिया है। इसे कलौंजी वाला बैंगन भी कहते हैं। अगर आपके पास कलौंजी वाले बैंगन थोड़े से बड़े साइज़ में हैं तो आप उसको बीच से कट करके भी इसका सब्जी बना सकते हैं। तो आप देख लीजिए मैं यहाँ पर किस तरीके से कट करती हूँ। बीच में आपको थोड़ा सा कट करना है और उसके बाद आप चेक कर लीजिए कि कहीं कोई कीड़ा वगैरह तो नहीं है। जैसे हम कलौंजी के लिए बैंगन कट करते हैं वैसे ही हमें कट करना है। बस पूरी तरह पूरी तरह से आप इन्हें अलग मत कीजिएगा डंटी से। तो इसी तरीके से मैंने सभी बैंगन को कट करके रख लिया है और मैंने बैंगन को पहले ही धो लिया था। सभी बैंगन अच्छे से काट लिया है मैंने और जो डंटी है ना उसे मैंने नहीं काटा है, तो आप भी इसे मत काटिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रोसेस की ओर। मैंने कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दिया था। जैसे कढ़ाई गर्म हो गया है तब मैंने यहाँ पर सरसों का तेल डाला है। आप चाहें तो कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं। तेल में जैसे अच्छा धुआँ आने लगेगा ना, इसका मतलब आपका जो सरसों का तेल है वो बहुत ही अच्छे से गर्म हो गया है। तब मैंने यहाँ पर बैंगन डाला है और उसके बाद मैं यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक डाल रही हूँ। अगर आपके पास बैंगन की जो क्वांटिटी है वो ज़्यादा है तो आप इसे दो बार में भी तल सकते हैं। तो नमक और हल्दी डालने के बाद हमें इसे अच्छे से चला लेना है। यहाँ पर नमक और हल्दी सिर्फ बैंगन अभी हमारे पास जितना है उसी की क्वांटिटी के हिसाब से हम डालेंगे। बैंगन हल्दी डालने का फ़ायदा ये है कि जो बैंगन है ना वो पकना जल्दी स्टार्ट हो जाएगा। ढककर हमें इसे छोड़ देना है पाँच से छः मिनट के लिए। पाँच से छः मिनट के बाद आप ढक्कन हटाइएगा और इसे फिर से एक बार चला लीजिए और फिर से ढक कर छोड़ दीजिएगा पाँच से छः मिनट के लिए। हमें यहाँ पर बैंगन को तब तक भूंजना है जब तक से बैंगन में ना एक सिकुड़नपन ना आ जाए। यहाँ पर 10 मिनट के बाद आप देख सकते हैं बैंगन बहुत ही अच्छे से भुंजा गया है और बैंगन का स्किन है ना उसमें आप देखेंगे कि थोड़ा-थोड़ा सिकुड़नपन भी आ गया है। तो यहाँ पर हम अब सभी बैंगन को निकाल लेते हैं। यहाँ पर आप थोड़ा सा रोक कर बैंगन को निकाल लीजिएगा ताकि जितना ऑयल है ना वो भी सेपरेट हो जाए। अब जो बचा हुआ ऑयल है उसी ऑयल में हम मसाला भूंजेंगे, जिसके लिए मैंने थोड़ा सा मेथी डाला है और थोड़ा सा हींग। उसके बाद हमें यहाँ पर बारीक कट किया हुआ प्याज डालेंगे और उसके बाद मेरे पास यहाँ पर धनिया पत्ता का जो डंटी होता है उसे मैंने कट कर लिया है। इन सबको डालेंगे और अच्छे से इन्हें भूंजेंगे जब तक से प्याज का कलर है वो हल्का ब्राउन ना आ जाए। इसे भूनने में कम से कम आपको पाँच से छः मिनट आराम से लग जाते हैं।
यहाँ पर प्याज अच्छे से भुंजा गया है, तब मैं यहाँ पर एक बारीक कट किया हुआ टमाटर डाल रही हूँ। टमाटर डालकर अच्छे से चला लीजिए। टमाटर अच्छे से पक जाए इसलिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा पानी डाल दे रही हूँ। पानी डालने के बाद इसे अच्छे से चला लीजिए और ढक दीजिए चार से पाँच मिनट के लिए। तो चलिए हम मसाला देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने, मेरे पास आधा चम्मच के करीब पीला सरसों, आधा इंच अदरक, दस से बारह लहसुन की कलियाँ और एक चम्मच धनिया, खड़ा धनिया है। और मिर्च में मैंने दो सूखी मिर्च लिया है और तीन हरी मिर्च लिया है। इन सभी को हम जार में डालकर पीस लेंगे। सरसों मसाला डाल, सरसों मसाला पीसते समय आप एक बात का ध्यान रखिएगा, सभी मसाला डालने के बाद बिना पानी डाले आप इसे एक से दो राउंड पीस लीजिए। उसके बाद आप इसमें पानी ऐड करके पीसेंगे तो जो सरसों का पेस्ट है ना वो आपका बहुत ही अच्छे से पिसा जाएगा। ये देख सकते हैं हमारा मसाला बहुत ही चिकने तरीके से पिसा गया है। तो इसी तरीके से आप भी अपने घर में सरसों मसाला ज़रूर पीस के ट्राई कीजिएगा। पाँच से छः मिनट के बाद जो टमाटर है ना वो भी बहुत ही अच्छे से पक गया है। तब हम इसमें डालेंगे पिसा हुआ मसाला। सभी मसाले को डालने के बाद जार में जितना भी मसाला लगा है ना उन सब के लिए मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालकर और उसे भी डाल दे रही हूँ। मसाला को अच्छे से चला लेंगे और उसके बाद आप यहाँ पर मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा हल्दी और थोड़ा सा नमक। नमक डालते समय आप थोड़ा सा अपने हाथ में कंजूसी कीजिएगा क्योंकि पहले भी आपने नमक डाला है। उसके बाद मैं यहाँ पर डाल रही हूँ धनिया पत्ता और अच्छे से चलाकर इसे ढक देंगे। छः से सात मिनट के बाद जो मसाला है वो अच्छे से भुंजा जाएगा। तो यहाँ पर मसाला भी हमारा बहुत ही अच्छे से भुंजा गया है। तेल जो है वो आप देख सकते हैं ऊपर दिख रहा था। तो मैं मसाला को अच्छे से चला ले रही हूँ और फिर इसको दो से तीन मिनट में अच्छे से भूंज ले रही हूँ फिर से मसाले को। और उसके बाद मैं यहाँ पर बैंगन डाल रही हूँ। एक दो बार आप बैंगन को मसाले में अच्छे से कोटेड कीजिए, उसके बाद आप इसको ढककर छोड़ दीजिए दो से तीन मिनट के लिए। यहाँ पर आपको मसाले में बैंगन डालने के बाद बैंगन को ज़्यादा चलाना नहीं है, नहीं तो ये टूट जाएगा। दो से तीन मिनट के बाद बैंगन का जितना भी ऑयल था ना वो सब सेपरेट हो जाएगा बैंगन से, मसाले में आ जाएगा। तब आप इसमें डाल दीजिएगा पानी। एक आध बार आप हल्के हाथ से इसे चला लीजिए। पानी डाल दीजिए आप अपने क्वांटिटी के हिसाब से। मैंने यहाँ पर आधा गिलास के करीब पानी डाला है। पानी डालने के बाद इसे अच्छे से आप चला लीजिए। आप देख सकते हैं जो ग्रेवी है बहुत ही पतला है। अभी ये गाढ़ा हो जाएगा क्योंकि बैंगन भी पानी सोखेगा। तो इसको ढक देंगे दो से तीन मिनट के लिए। ज़्यादा समय नहीं लगेगा क्योंकि हमने पानी बहुत कम यूज़ किया है। दो से तीन मिनट के बाद इस सब्जी में बहुत ही अच्छा सा उबाल आ जाएगा। आप देख सकते हैं जो ग्रेवी है ना बहुत ही गाढ़ा हो गया है।
तो अब मैं क्या करूँगी, उसमें डाल दे रही हूँ धनिया पत्ता, गैस को कर दे रही हूँ बंद। हमारा सब्जी बन के हो गया है तैयार। कितना सिंपल था ना ये सब्जी। जितना आसान है सब्जी को बनाना, खाने में भी ये बहुत ही टेस्टी है। तो इस तरीके से आप भी अपने घर में एक बार baingan ki sabji बना के ज़रूर देखिएगा। और ये जो ग्रेवी है जैसे ठंडा होगा वो और भी गाढ़ा होती जाएगा। तो मैं आपको अब सर्व करके दिखाती हूँ। दिख रहा है ना एकदम टेस्टी सा। तो अपने घर में आप ज़रूर ये बनाइएगा। आप अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा ना तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, खूब सारा कमेंट्स कीजिएगा। मेरा वीडियो देखने के लिए आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद। मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।